हेलो बच्चों, welcome to my channel. Rank booster को आगे बढ़ाते हुए नेक्स्ट क्वेश्चन ले रहे हैं, जो कि बच्चों के द्वारा जेई एडवांस का क्वेश्चन है। और खुशी की बात यह है जो 1 अक्टूबर से इस बार वे क्लास स्टार्ट करने जा रहे हैं जिसमें जेई के लिए अलग और NEET के लिए अलग, केवल प्रॉब्लम प्रैक्टिस। हाँ, सही सुन रहे हैं, केवल प्रॉब्लम प्रैक्टिस यानी पी वाई क्यू लगाएंगे। जिस तरह से हम लोग सिलेबस बात करते हैं उसी तरह से सिलेबस जो है, जिसमें हम कोई थ्योरेटिकल बात नहीं करेंगे, यानी उसमें केवल पी वाई क्यू यानी प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन बात करेंगे। और जिसको जहाँ से पूछना होगा, जिसको जहाँ से पूछना होगा, वे केवल 45 मिनट का, केवल कितना, 45 मिनट, जिसमें हम क्वेश्चन बात करने जाएंगे। यानी कितने तारीख से स्टार्ट होगा, 1 अक्टूबर से। इसीलिए जो भी बच्चे चाहते हैं पी वाई क्यू यानी केवल न्यूमेरिकल प्रैक्टिस chemistry में हो, chemistry में चाहे फिजिकल हो, ऑर्गेनिक हो, इनऑर्गेनिक, तीनों का हम बात करेंगे। वे 1 अक्टूबर से स्टार्ट होने जा रहा है, उसका रजिस्ट्रेशन ओपन हो गया है। तो चलिए हम अभी का जो क्वेश्चन लेते हैं, बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। कहा जा रहा है ये एडवांस 2021 का है। ये जो जेई मेन जिसको और, उम, जेई एडवांस ये कितना 2021 का ये क्वेश्चन है। एक एक क्वेश्चन हम स्पष्ट करेंगे, आप क्वेश्चन स्क्रीन पर देखेंगे। है the boiling point of water in a 0.1 molal silver nitrate solution is x degree C. कहा जा रहा है जो 0.1 मोलल किसका, सिल्वर नाइट्रेट मतलब AgNO3 का सॉल्यूशन है, बताइए उसका बॉइलिंग पॉइंट क्या होगा। यानी कहा गया जो ये x डिग्री सी है, तो बताइए आप x का वैल्यू क्या होगा। समझ रहे हैं? पहला पार्ट में जब भी हम कोई क्वेश्चन को सॉल्व करें तो देखें जो ये कितने पार्ट में क्वेश्चन बटा हुआ है, और यदि आपको ये समझ में आ जाए जो क्वेश्चन का पार्ट, तो बनाना बहुत आसान हो जाता है। तो पहला पार्ट जो है boiling point of water in a 0.1 molal silver nitrate solution is x degree C, और x का वैल्यू निकालना है। तो चलिए हम बात करते हैं।
जब भी हम लोग पानी में कुछ मिलाते हैं तो बॉइलिंग पॉइंट बढ़ जाता है। ये कॉलिगेटिव प्रॉपर्टीज का सवाल है, यानी सॉल्यूशन जो चैप्टर जिसको कहते हैं कॉलिगेटिव प्रॉपर्टीज, उसका सवाल है। तो हम लोग जानते हैं जो एलिवेशन इन बॉइलिंग पॉइंट, नाम ही है एलिवेशन इन बॉइलिंग पॉइंट। तो जब भी आप कुछ मिलाते हैं तो बॉइलिंग पॉइंट क्या होता है, बढ़ जाता है। तो वही कहा जा रहा है, बताइए जो बॉइलिंग पॉइंट क्या होगा सॉल्यूशन का। तो बॉइलिंग पॉइंट के लिए फार्मूला हम क्या जानते हैं, del T B is equal to I K B M. जब भी हम लोगों को कहा जाए तो ये फार्मूला हमको देखना होगा। जहां पे आई क्या है बच्चों, वांट हॉफ फैक्टर है। आई का नाम है वांट हॉफ फैक्टर, और van't Hoff factor normal solute के लिए जैसे यूरिया हो गया, ग्लूकोज हो गया, इसके लिए वन होता है। और ये जो ए जी एन ओ थ्री है, ये तो ए जी एन ओ थ्री एक आयोनिक कंपाउंड है, और आयोनिक कंपाउंड वे कैटाइन और एनाइन में टूट जाता है, और न कुछ कहा जाए तो हम ये मान के चलेंगे वे हंड्रेड परसेंट टूट रहा है। तो हंड्रेड परसेंट जब टूट रहा है तो ये अपने आप में वन मोल, और ये भी वन मोल, ये भी वन मोल। तो वांट हॉफ फैक्टर जो है क्या रिलेशन बताता है, जो total number of particle after dissociation to total number of particle before dissociation, इस रेशियो को हम लोग वांट हॉफ फैक्टर कहते हैं, जिसको आई से सिंबलाइज किया गया। तो यहाँ पे टूटने से पहले वन मोल है और टूटने के बाद तो टू मोल है, इसलिए आई का वैल्यू कितना, टू के बी। देखिए जो के बी का वैल्यू क्वेश्चन में दे रखा है कितना, तो zero point five K G kelvin पर मोल। तो आई मिल गया, के बी मिल गया, एम, और एम तो इतना मोलल, मोल नहीं सॉरी मोलल। तो मोलल का मतलब क्या होगा, जैसे हम लोग क्या कहते हैं मोलल सॉल्यूशन कहा जाए तो मोललिटी से आता है, और मोललिटी का क्या डेफिनेशन है, number of mole of solute present in one KG of solvent और वन थाउजेंड ग्राम ऑफ सॉल्वेंट। तो मोललिटी हम लोगों को दे रखा है जो एम बराबर जीरो पॉइंट वन। तो चलिए del T B equal to I का वैल्यू टू, के बी का वैल्यू जीरो पॉइंट फाइव और एम का वैल्यू जीरो पॉइंट वन। अब यदि आप इसको इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो वन आ गया, हाँ यानी वन पॉइंट जीरो होगा ना, मल्टीप्लाई जीरो पॉइंट वन यानी फाइनली जीरो पॉइंट वन आ गया। ये डेल टी बी आया और डेल टी बी मतलब एलिवेशन इन बॉइलिंग पॉइंट। और हमको निकालना क्या है, तो सॉल्यूशन का, यानी हमसे कहा जा रहा है जो जीरो पॉइंट वन मोलल सिल्वर नाइट्रेट है। तो बताइए बॉइलिंग पॉइंट वाटर, मतलब ब्रैकेट में दिया हुआ है सॉल्यूशन ए, सॉल्यूशन का निकालना है। और अभी क्या मिला है हमको, तो एलिवेशन इन बॉइलिंग पॉइंट। हम फिर क्या जानते हैं, डेल टी बी बराबर T S B minus T naught B. T S B क्या है, बॉइलिंग पॉइंट ऑफ सॉल्यूशन। क्या बोलिएगा, T S B equal to boiling point of solution, ठीक। और टी नोट बी क्या है, तो बॉइलिंग पॉइंट ऑफ सॉल्वेंट, जैसा कि यहाँ पे क्या लिया गया, वाटर। तो वाटर का बॉइलिंग पॉइंट फिर हमको दे रखा है, कहा जा रहा है boiling point of pure water 100 degree Celsius, मतलब ये वैल्यू हमको दिया हुआ है क्वेश्चन में, और ये निकालना है और ये निकल गया है, समझ रहे हैं। तो चलिए, तो हम क्या करें, टी एस बी यदि निकालना हो तो del T B plus T naught B हो गया, ये 0.1 और ये क्वेश्चन में है 100 डिग्री सेल्सियस, यानी 100.1 डिग्री सेल्सियस, ये निकल गया टी एस बी। तो देयरफॉर हम x बराबर कह देंगे 100.1 डिग्री सी, यानी दो क्वेश्चन, दो क्वेश्चन में से हम लोगों को ए का आंसर मिल गया, यानी आराम से मिल गया। तो चलिए अब नेक्स्ट पार्ट में देखते हैं। नेक्स्ट पार्ट में कहा जा रहा है to this solution A, to this solution A. चलिए हम कलर बदल लेते हैं ताकि आप लोगों को परेशानी कम से कम हो। जो एक पार्ट तो हो गया है, दूसरे पार्ट का बात करें तो टू दिस सॉल्यूशन ए, मतलब ये जो ए जी एन ओ थ्री का zero point one molal A G N O three है, उसको ए माना गया है। To this solution A an equal volume, उतना ही वॉल्यूम में 0.1 molal aqueous barium chloride solution is added to make a new solution B. यानी एक जो दूसरा सॉल्यूशन है 0.1 मोलल, और ये किसका है, तो बेरियम क्लोराइड को, इसको ऐड किया गया, और ऐड करने के बाद ये जो अब जो सॉल्यूशन है इसको ऐड किया गया, तो अब जो सॉल्यूशन है उसमें 0.1 मोलल AgNO3 तो है ही, प्लस हो गया है 0.1 मोलल BaCl2। समझ रहे हैं?
एक नया सॉल्यूशन क्या बना लिया गया, B. The difference in the boiling point of water in the two solution A and B is, uh, Y into ten के पावर माइनस टू। मतलब यहाँ का बॉइलिंग पॉइंट और यहाँ का, ठीक से समझिएगा, बॉइलिंग पॉइंट ए मिल गया है हमको, ए का, ये ए का ही ना है, और अब जो इसमें ये ऐड करने के बाद इसका जो बॉइलिंग पॉइंट है, दोनों के बीच का difference, the difference between the difference in the boiling point of water in two solution A and B, तो सॉल्यूशन ए, सॉल्यूशन ए और सॉल्यूशन बी, इस दोनों का जो डिफरेंस है वे कहा जा रहा है y into ten के पावर माइनस टू। तो बताइए जो, अ, y का वैल्यू क्या होगा। समझे बात को फिर से, हम लोग ये 0.1 मोलल का बॉइलिंग पॉइंट तो निकाल लिए सॉल्यूशन का, अब इसमें ये B A C L two add किया गया, वॉल्यूम बराबर ही है, तो बता जा रहा, बताने के लिए कहा जा रहा है जो इस दोनों का जो डिफरेंस है वे इतना के बराबर है, तो y का वैल्यू निकालिए। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। तो आगे बढ़ेंगे तो इसमें सबसे पहले बात यों रहा जो यहाँ पे एक रिएक्शन हो गया बच्चों, यानी हम लोग रिएक्शन के अंदर बात करेंगे। तो रिएक्शन क्या है, जो ए जी एन ओ थ्री को रिएक्शन कराना पड़ेगा B A C L two के साथ, और ये रिएक्शन हम लोगों को याद रखना पड़ेगा, यानी ये आपको खुद निर्णय लेना पड़ेगा जो जैसे ही इसको इसके साथ मिलाया जाएगा तो रिएक्शन स्टार्ट हो जाएगा। ये क्वेश्चन में कभी कहा नहीं जाएगा, ये इनऑर्गेनिक से रिलेटेड क्वेश्चन है। मतलब देखिए होता है क्या, जब भी एडवांस का क्वेश्चन होता है तो केवल फिजिकल का क्वेश्चन नहीं रहता है, उसमें physical plus organic, physical plus inorganic, यानी ऑर्गेनिक इनऑर्गेनिक सब मिला दिया जाता है, क्योंकि आप एक IITian बनने जा रहे हैं। क्या समझे, यानी दुनिया में जो, अ, 10 प्रतिष्ठित एग्जाम है उस एग्जाम में से IITian जो है, IIT का एग्जाम का भी एक स्थान है दुनिया में, ओवरऑल वर्ल्ड में जो है 10 एग्जाम में से IITian। तो इसीलिए आपको तो इंटेलिजेंसी रखना ही होगा जो किस समय क्या करें, और खास कर न्यूमेरिकल न बने तो ये नहीं घबरा जाना है जो नहीं बन रहा है, उसके कॉन्सेप्ट को पकड़ने का कोशिश करना है जो कैसे सवाल, और पकड़ते पकड़ते हम लोग आसानी से बनाने लगेंगे। इसीलिए घबराइए नहीं, खास के मेरे साथ यदि आप जुड़े हैं तो जुड़े रहिए, इसी तरह से हम Rank Booster डालते रहेंगे। आप लोग जो है सो, उम, क्वेश्चन भेजिए, हम प्रयास करेंगे एज पॉसिबल। तो चलिए, तो ये दोनों को मिलाएंगे तो क्या बनेगा बच्चों, ए जी सी एल, अब कहिएगा सर जी कहाँ कैसे बन गया, तो याद रखना है बच्चों, तो plus B A N O three का होल ट्वाइस। दिखाई दे रहा है कि नहीं दिखाई दे रहा है? ठीक है, तो अब यहाँ पे बैलेंस कर दीजिए, टू है तो टू लगा दीजिए, और फिर और फिर और फिर और फिर और फिर टू, तो यहाँ भी टू, ठीक। अब इसमें क्या खासियत है, जो यहाँ जो आप देख रहे हैं एजी, ये प्रिसिपिटेट हो जाता है, मतलब सॉल्यूशन में डाउनवर्ड बैठ जाता है। और जैसे ही बैठा तो अब ये वाटर के बॉइलिंग पॉइंट को, वाटर के फ्रीजिंग पॉइंट को किसी प्रकार से कोई इफेक्ट नहीं डालेगा। चलिए एक पहले हम समझा देते हैं। जैसे मान लिया जाए आपको कोई कहे जो देखिए एक के जी वाटर है और एक के जी वाटर का बॉइलिंग पॉइंट 100 डिग्री सी, मतलब बॉयल किए तो 100 डिग्री सी पर, और कोई कहे जो देखिए उसमें हम अढ़ाई सौ ग्राम या 200 ग्राम या कुछ पत्थर रख दिए, ध्यान दीजिएगा पत्थर पत्थर रख दिए, अब हम बॉयल कर रहे हैं तो बताइए उसका बॉइलिंग पॉइंट घट जाएगा बढ़ जाएगा, कोई चेंज नहीं। आप कहेंगे कोई चेंज नहीं, ध्यान से कोई चेंज नहीं। क्यों? क्योंकि पानी और पत्थर के बीच किसी प्रकार से कोई इंटरेक्शन ही नहीं है, तो उससे कोई मतलब नहीं जो ये पानी के बॉइलिंग पॉइंट को इफेक्ट करेगा। इसी तरह से बच्चों ये जो सॉलिडिफिकेशन हो गया, ये जो प्रिसिपिटेट हो गया, इसको हम लोग कहेंगे व्हाइट, व्हाइट पीपीटी, मतलब ये उजला कलर का प्रिसिपिटेट बन जाता है, व्हाइट पीपीटी। तो अब सवाल है जो अब क्या होगा, तो चलिए हम लोग रिलेशन बात करते हैं। यानी ये 0.1 मोल, ये 0.1 मोल इनिशियल, ये 0.1, 0.1। अब रिएक्शन के बाद सॉल्यूशन में कौन-कौन बचा इस बात को पहचानना पड़ेगा। तो ये तो मेरा प्रिसिपिटेट हो गया, तो इससे तो कोई मतलब ही नहीं, ये दूर दूर का नाता खत्म। अब इस तीनों में, क्योंकि ये तीनों सॉल्यूशन है, अब सॉल्यूशन कैसे है वो याद रखना पड़ेगा, एक ही बात कर रहे हैं। तो ये तीनों में कौन-कौन सॉल्यूशन में बचा हुआ है, कौन-कौन सॉल्यूशन में बचा हुआ है, जो सॉल्यूशन में बचा हुआ होगा, सॉल्यूशन फॉर्म में होगा, वे वाटर के बॉइलिंग पॉइंट को, फ्रीजिंग पॉइंट को इफेक्ट करेगा। तो अब कौन बचा हुआ है ये कहां से पता चलेगा, तो by the concept of limiting reactant. तो चलिए पता करते हैं लिमिटिंग रिएक्टेंट। ये मोल मेरा गिवन मोल है 0.1 मोलल, मतलब क्या एक केजी में 0.1 मोल, एक केजी में 0.1 मोल, तो ये मेरा गिवन मोल है। अब गिवन मोल में उसके स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट से डिवाइड करेंगे, तो स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट कहाँ है, तो ये जो 2 देख रहे हैं यही स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट है। इसका कितना तो 1, इसका कितना 2, हालांकि इससे कोई मतलब ही नहीं है, और इसका कितना तो 1। ये सब जो दिखाए स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट है। तो अब पॉइंट वन में टू से भाग दे दीजिए, जीरो पॉइंट वन में वन से भाग दे दीजिए, आगे का कोई मतलब नहीं है, क्योंकि लिमिटिंग रिएक्टेंट हम रिएक्टेंट का ही पता करते हैं, प्रोडक्ट का नहीं। <laughs> समझ रहे हैं ना? लिमिटिंग रिएक्टेंट जब भी बात होता है तो किसका बात करते हैं बच्चों? रिएक्टेंट का। समझ में आ रहा है? आ रहा है समझ में कि नहीं? निश्चित रूप से आएगा, आप थोड़ा सा पेशेंस रखें। मतलब मेरा बताने का स्टाइल जो है इस तरह से है ताकि बच्चों के दिमाग में डाल दिया जाए, समझ गए? मैं उसमें विश्वास रखने वाला नहीं हूँ तो जल्दी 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 जल्दी, वो सब वे सब क्या है, खाना पूर्ति का काम है। पढ़ाई एक बहुत पेशेंस की चीज़ है, समझ रहे हैं ना बात को? तो इसीलिए आप एकदम धीरे से देखते रहें, आप रुकें अभी। तो ये जीरो पॉइंट वन, अब भाग दीजिए तो जीरो पॉइंट कितना, जीरो फाइव, और ये जीरो पॉइंट वन। अब देख लीजिए, आप खुद निर्णय लीजिए जो इसमें से कौन कम है, लिस्ट कौन है, तो लिस्ट है ये जीरो पॉइंट जीरो फाइव है और ये जीरो पॉइंट जीरो वन, यानी रिएक्शन के बाद, ये रिएक्शन के बाद after reaction no any amount left, इसका कोई अमाउंट नहीं बचेगा। और जो रिएक्शन के बाद कुछ ना बचे उसको हम लोग एल आर कहते हैं। एल आर मतलब लिमिटिंग रिएक्टेंट, एल आर मतलब लिमिटिंग रिएक्टेंट। और ये मेरा क्या हो गया, एक्सेस हो गया। अब सवाल है जो आपसे तो पहले ही हम कहे, जो इसका कोई चर्चा ही नहीं करेंगे, हमको सॉल्यूशन में कौन-कौन बचा हुआ है इस बात को पता लगाएंगे। तो फिर अभी-अभी पता लगा है जो A G N O three भी सॉल्यूशन में नहीं बचा। क्यों? क्योंकि इसका मोल तो लिस्ट मोल आ गया। अब सॉल्यूशन में B A C L two और B A N O three का होल ट्वाइस, वही दो बचा हुआ है। अब कितना कितना बचा हुआ है फिर इसको पता करें, ठीक है यहां तक। तो चलिए अब हम ये पहले पता करते हैं जो ये कितना बचा हुआ है। अब देखिए हम कहेंगे ये two mole A G N O three react कर रहा है one mole B A C L two से। Two mole A G N O three react कर रहा है one mole B A C L two से। ये स्टोइकियोमेट्रिक रिलेशन से स्पष्ट है। चलिए देखिए, मजा आएगा आपको, थोड़ा पेशेंस रखिए। तो हम कहेंगे जो since two mole two mole A G N O three react, react with, react with क्या कहें बच्चों, जो one mole, one mole B A C L two, one mole क्या कहेंगे, B A C L two, therefore, therefore कितना, तो जीरो पॉइंट वन यही ना लिया गया है, जीरो पॉइंट वन मोल, तो इतना one by two zero point one यानी zero point one by two यानी क्या कह दीजिएगा zero point zero five mole, यानी 0.1 मोल से 0.05 मोल रिएक्शन करता होगा कौन, BaCl2। आ लिया कितना गया है BaCl2, तो 0.1। इसका मतलब है जो रिएक्शन में आफ्टर रिएक्शन, रिएक्शन के बाद सॉल्यूशन में BaCl2 का अमाउंट डिजॉल्व है, तो हम कहेंगे जो amount of, amount of BaCl2 dissolve, dissolve after reaction, after reaction. तो इनिशियल कितना लिया गया प्यारे बच्चों, 0.1, और रिएक्शन के बाद कितना, तो zero, point zero five reaction किया, तो घटाइएगा तो कितना, 0.05। नहीं समझे कैसे घटेगा, सो देख लीजिए, देखिए 0.1, आ, इसको घटाइए 0.05 घटाइएगा ना, तो यहाँ पे हासिल लीजिएगा 5 और ये 0, ये 0, तो ये आ गया ना। ये हम एक एक बात सिखाएंगे, समझ गए, क्योंकि सभी बच्चे एक जैसे नहीं होते हैं और मेरा मकसद है सब एक जैसा कर देना बस। तो ये इतना हो गया, इतना मोल जो है अभी भी सॉल्यूशन में BaCl2, मतलब सॉल्यूशन में BaCl2 अभी बचा हुआ है। अब चलिए, अब ये पता कर लें जो आखिर ये कितना फॉर्मेशन हुआ। तो फिर जो है हम जानते हैं जो प्रोडक्ट का अमाउंट लिमिटिंग रिएक्टेंट के ऊपर डिपेंड करता है। क्या समझ रहे हैं, जो प्रोडक्ट का जो अमाउंट है उसका डिटर्मिनेशन किसके आधार पर, लिमिटिंग रिएक्टेंट के आधार पर। तो अब हम कहेंगे जो 2 mole AgNO3 produce कर रहा है 1 मोल बेरियम नाइट्रेट, आ रहा है समझ में, स्टोइकियोमेट्रिक कोफिशिएंट से जो 2 मोल AgNO3 के कारण 1 मोल बेरियम नाइट्रेट बन रहा है। तो इसको जरा मिटा दें, हाँ, क्योंकि मेरे पास स्पेस कम है, हम चाहते हैं जो इसी में पूरा एक्सप्लेन कर दें। तो कहेंगे जो 2 mole AgNO3 produce, produce कितना, 1 mole barium nitrate, barium nitrate. तो देयरफॉर, देयरफॉर कितने मोल का बात करेंगे, तो 0.1 मोल का, तो 1 बाई टू जीरो पॉइंट वन यानी 0.05 मोल इतना बेरियम नाइट्रेट प्रोड्यूस होगा। समझ रहे हैं, इतना बेरियम नाइट्रेट प्रोड्यूस होगा। तो अब पता चल गया हमको जो ये इतना मोल सॉल्यूशन बेरियम ये कौन सी, ये बचा हुआ है, मतलब BaCl2, आ, इतना ये बना, इतना मोल।
अब क्या करें, हमको तो इसका बॉइलिंग पॉइंट सॉल्यूशन निकालना है। सॉल्यूशन निकालना है तो देखिए ध्यान से देखिएगा, जब भी फार्मूला तो यही रहेगा डेल टी बी बराबर के बी एम, इसमें हमको क्या क्या चाहिए, तो आई के बी एम, तो के बी तो वही रह जाएगा 0.5 ही, एम यदि पता चल जाए तो सवाल बन जाएगा। एम मतलब क्या, मोलालिटी, तो मोलालिटी के लिए थोड़ा सा आपको अब टेंशन लेना होगा। देखिए सबसे पहले मोलालिटी बराबर फार्मूला बता दें, जो total mole, total mole divided by weight of solvent in KG, weight of solvent in KG. अब टोटल मोल जो सॉल्यूशन में बचा हुआ है, तो बचा हुआ कौन-कौन है बच्चों, B A C L two, इस पर अब नजर नहीं जाना चाहिए, ये रिएक्शन पे हम सामने रखे हुए हैं, लेकिन कल्पना कीजिए, इमेजिनेशन कीजिए, जो सॉल्यूशन में ये तो है ही नहीं, ये इसका तो कोई बात ही नहीं, क्योंकि ये सॉलिड बन गया। अब जो भी है बस फोकस B A C L two और बेरियम नाइट्रेट पर होना चाहिए। तो टोटल मोल के केस में हम B A C L two को तोड़ेंगे, देखते रहिएगा। तो जब B A C L two को तोड़िएगा तो बी ए प्लस प्लस और टू सी एल माइनस, क्या ऐसा टूटता है? तो अब कहेंगे जो वन मोल से कितना मोल, तो थ्री मोल आयन बन रहा है। कैसे, एक मोल और दो मोल तीन मोल, देखिएगा ध्यान से, वन मोल और ये टू मोल, तो देयरफॉर मेरे पास कितना जीरो पॉइंट जीरो फाइव मोल है, तो three into zero point zero five, पता चल गया मोल। फिर इसी तरह से बेरियम नाइट्रेट देखिए, तो बेरियम नाइट्रेट जब टूटेगा तो बेरियम प्लस प्लस और एन ओ थ्री माइनस दिखाई दे रहा है। तो फिर अब तो मिटाना पड़ेगा, आप लोगों को थोड़ा सा कष्ट देना पड़ेगा, हम क्या करें। चलिए आप क्या कीजिए, इस साइड आप पहले आप लोग जो है सो अच्छा से पॉज कर करके कर लिए। तो चलिए अब देखते हैं, यहाँ मिटा देते हैं, यहाँ मिटाना पड़ेगा, मज़ा आ रहा है ताकि आप लोग देख रहे हैं, बड़ी चाव से देख रहे हैं, और जितने चाव से देखेंगे उतना ही चाव से मैं बनाने का प्रयास करूंगा। यहाँ ले लेता हूँ, पूरी खत्म कर देता हूँ। कमेंट करें अच्छा अच्छा, यदि समझ में आ जाए तो इस कमेंट से हम लोगों का एनर्जी मिलता है। चलिए अब देखिए, तो फिर हम यहाँ कहेंगे बच्चों, जो वन मोल जो है, बेरियम नाइट्रेट से, बेरियम नाइट्रेट से ये कितना मोल, थ्री मोल आयन मिला, ठीक। तो देयरफॉर फिर तो ये भी तो सॉल्यूशन में जीरो पॉइंट जीरो फाइव ही, तो three into zero point zero five. तो टोटल मोल यदि कह दें, टोटल मोल इन सॉल्यूशन, ध्यान दीजिए इन सॉल्यूशन, तो कितना zero point zero five into three और प्लस फिर zero point zero five into three, आ रहा है समझ में? मतलब सॉल्यूशन में मेरा ये B A C L two और बेरियम नाइट्रेट बनाना। अब हम पता कर लिए, जो टोटल मोल कितना है सॉल्यूशन में। और दूसरी बात, ये दोनों सेम मोलल में है तो वेट भी तो सॉल्वेंट का बढ़ गया होगा। तो अब डायरेक्ट कर देते हैं, टोटल वेट ऑफ सॉल्वेंट तो कितना, वन के जी और प्लस वन के जी, यानी दोनों मिला करके कह दीजिए कितना के जी, टू के जी सॉल्वेंट आ गया। अब आप फटाफट फटाफट मोललिटी का लगा दीजिए, यानी zero point one five plus zero point one five और डिवाइडेड बाय वन, यानी कह दें जीरो पॉइंट वन फाइव ये मोलालिटी आ गया। आया समझ में? ये zero point one five molality आ गया। अब चलिए ये जो सेकंड सॉल्यूशन बी सॉल्यूशन है, इसका बॉइलिंग पॉइंट निकाल लेते हैं। फार्मूला देखिए, ठीक से देखिएगा, मेरे पास स्पेस कम है। डेल टी बी बराबर अब हम कह देंगे के बी एम। सर जी आई छूट गया, आई का हम अप्लीकेशन कर लिए इसीलिए छूटा नहीं, ये, ये आई का ही ना अप्लीकेशन किए, नहीं तो फिर गड़बड़ हो जाएगा। तो अब ये जो डेल टी बी है, डेल टी बी बराबर के बी कितना जीरो पॉइंट फाइव और एम कितना वन फाइव, तो zero point zero seven five इतना आ गया डेल टी बी। अब फिर हमको तो निकालना है बॉइलिंग पॉइंट सॉल्यूशन, तो डेल टी बी बराबर T S B minus T naught B. अब मेरे लिए ये फार्मूला zero point zero seven five ये मिल गया। अब बॉइलिंग पॉइंट सॉल्यूशन तो हमको निकालना ही है, सॉल्वेंट तो वही ना है हम लोगों का, तो हंड्रेड डिग्री सॉल्वेंट सॉल्यूशन होगा कि नहीं होगा? होगा। अब चलिए देखिए, हो जाएगा, हो जाएगा। अब इसीलिए टी एस बी यदि हम कह दें तो डायरेक्ट कह दें जो hundred point hundred point zero seven five degree, समझ रहे हैं बात को, देख लीजिए ठीक से देख लीजिए, जो इतना ये वैल्यू आ गया। अब जब इतना ये वैल्यू आ गया तो यही ये जो हम लोगों का दूसरा जो सॉल्यूशन है, ये जो सॉल्यूशन है इसका बॉइलिंग पॉइंट मिल गया। लेकिन हमसे तो पूछा जा रहा है जो सॉल्यूशन ए और बी का जो है डिफरेंस वाई इंटू टेन के पावर इतना है, समझ रहे हैं बात को बच्चों? तो चलिए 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 जल्दी, अब मिल गया। सॉल्यूशन ए का इतना है और सॉल्यूशन बी का ही ना आया है ये, देखिए सॉल्यूशन बी का, तो आप क्या कहेंगे, तो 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 मैं क्या करूं, मैं क्या करूं, चलिए देखिए ये जो है लिख रहा हूं यहां से, बस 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 बस, हाँ देखिए ये हंड्रेड पॉइंट वन अब माइनस माइनस कितना hundred point zero seven five और ये y into ten के पावर माइनस टू। तो मैं सही हूं तो ज़रा ये कह दूं zero point देख लीजिए, देखिए तो आप लोग घटा करके कितना हुआ, तब तक मैं प्रयास कर लेता हूँ। Zero point zero two, zero point zero two five और टेन इतना आया, और इतना बराबर y इंटू, देखते रहिएगा, घबराइएगा मत, कहीं मत जाइए। अब देखिए y इंटू इतना, अब इसको आप आ, किस तरह से इस फॉर्म में बदलना है, तो इस फॉर्म में बदलने के लिए हम कह दें जो 2.5 पॉइंट फाइव इंटू टेन के पावर माइनस टू, यानी देयरफॉर हम कह देंगे y बराबर कितना, टू। क्लियर है? एक दो बार आप लोग सुनेंगे, प्रयास करेंगे, जहां कहीं भी थोड़ा सा भी कंफ्यूजन हुआ होगा फिर आप कमेंट कीजिए, फिर मैं समझाऊंगा। और बात समझ गए हैं जो एक अक्टूबर से क्या स्टार्ट होने वाला है, केवल और केवल न्यूमेरिकल प्रैक्टिस। जेई के लिए अलग बैच, NEET के लिए अलग बैच, बैच केवल 45, केवल 45 मिनट, केवल प्रॉब्लम प्रैक्टिस। दुनिया में पहली बार ऐसा कोर्स स्टार्ट करने जा रहे हैं। बहुत बहुत धन्यवाद।